Hello everyone, this is Kundan Kumar Mehta and you are watching और अपना वाला चैनल, प्यारा सा चैनल MERIT YARD। तो प्रीवियस लेक्चर में हम लोग गोल्जी एपरेटस के बारे में स्टडी किए थे। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग अभी तक जितने भी लेक्चर्स कर चुके हैं उनसे रिलेटेड कुछ question को करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो फर्स्ट question है आपका, what is protoplasm. Protoplasm क्या है? तो the combined form of cytoplasm and nucleoplasm, यानी साइटो, इसी को हम लोग कहते हैं प्रोटोप्लाज्म, दोनों को एक साथ मिलाकर। Second question, what is the name of Golgi apparatus in plant cell. Plant cell में हम लोग गोल्जी एपरेटस को किस नाम से जानते हैं? तो सेकंड का आपका आंसर होगा डिक्टियोसोम। नहीं, यानी प्लांट सेल में जो है हम लोग गोल्जी एपरेटस को डिक्टियोसोम के नाम से जानते हैं। अब देखिए ये था आपका very short answer type of question में वन वर्ड या फिर वन सेंटेंस में। अब देखिए सेकंड जो है आपका MCQs है। फर्स्ट question है the functional unit, functional unit of Golgi apparatus is, यानी गोल्जी एपरेटस का फंक्शनल यूनिट जो है कौन सा है? ऑप्शन ए में है वेसिकल्स, बी में है वैक्यूल्स, सी में है सिस्टर्नी और डी में है साइटोप्लाज्म। तो जो फंक्शनल यूनिट होता है गोल्जी एपरेटस का वो आपका सिस्टर्नी कहलाता है। क्या कहलाता है? सिस्टर्नी। यानी फर्स्ट का जो आंसर है MCQs का वो है आपका सी। सेकंड question देखिए, lipid molecules, lipid molecules in the cell are synthesized by, यानी सेल में लिक्विड, लिपिड मोलेक्यूल्स का जो फॉर्मेशन है वो किसके द्वारा होता है? ए में है एस ई आर, बी में है आर ई आर, सी में है गोल्जी बॉडी और डी में है प्लास्टिड। तो लिपिड का सिंथेसिस जो है वो एस ई आर के द्वारा होता है, यानी सेकंड का आपका आंसर होगा A, S E R. Third question है लाइसोसोम्स एराइज फ्रॉम, लाइसोसोम्स का निर्माण किससे होता है या किससे एराइज हुआ है? ए में है ई आर, बी में है न्यूक्लियस, सी में गोल्जी बॉडी है और डी में माइटोकॉन्ड्रिया है। तो लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन या फिर वो जो एराइज होता है गोल्जी एपरेटस से होता है, इसलिए थर्ड का आपका आंसर जो है हो जाएगा सी, गोल्जी बॉडीज। तो अब हम लोग और question को देख लेते हैं।
देखिए जो फोर्थ question है आपका, the cell organelles with membrane bound cisternae located near the nucleus of the cell are, यानी कौन सा सेल ऑर्गेनेल्स है जो न्यूक्लियस के नियर प्रेजेंट होता है, सिस्टर्नी भी उसमें पाया जाता है, सिस्टर्नी जो है उसके साथ पाया जाता है। ऑप्शन ए में है लाइसोसोम्स, बी में है प्लास्टिड, सी में है गोल्जी अपरेटस और डी में है माइटोकॉन्ड्रिया। तो आपका फोर्थ का जो आंसर है वो हो जाएगा गोल्जी अपरेटस, यानी C. Fifth question, the primary, primary function of ACR in liver cells is, यानी लिवर के सेल में जो है प्राइमरी फंक्शन जो है एसीआर का क्या होता है? ए में है प्रोटीन सिंथेसिस, बी में है डिटॉक्सिफिकेशन, सी में है कैटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन और डी में है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। तो बात करें लीवर में तो वहाँ पर एसीआर का जो मेन फंक्शन है, मेजर रोल जो होता है वो आपका डिटॉक्सिफिकेशन होता है, यानी फिफ्थ का आंसर जो है आपका हो जाएगा बी। सिक्स्थ question है the major function of Golgi apparatus is, यानी गोल्जी अपरेटस का मुख्य फंक्शंस जो है कार्य क्या है? ए में है डिटॉक्सिफिकेशन, बी में है फर्मेंटेशन, सी में है ट्रांसलोकेशन और डी में है सिक्रेशन। तो मेजर फंक्शन जो है गोल्जी अपरेटस का होता है वो होता है सिक्रेशन का, यानी सिक्स्थ का आपका आंसर जो है डी हो जाएगा। अब हम लोग और question को देख लेते हैं। देखिए Assertion में दिया गया है Golgi body is the site of glycosylation of proteins. तो गोल्जी बॉडी जो है ये साइट होता है glycosylation of lipid and protein दोनों का, इसलिए आपका Assertion जो है वो क्या है, ट्रू है। रीजन की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है Golgi body helps in transportation of proteins from ER to outside the cell, यानी रीजन में दिया गया कि गोल्जी बॉडी जो है ये ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है प्रोटीन का ईआर से सेल के बाहर, यानी आउटसाइड तक। तो ये जो है रीजन ये भी क्या है, ट्रू है, ये हेल्प करता है ट्रांसपोर्टेशन में, लेकिन यहाँ पर ये रीजन जो है Assertion का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसलिए आपका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। चूँकि इस टाइप के question आप लोग पहले भी कर चुके हैं, तो ये था आपका Assertion and reason based question। अब हम लोग अगले टाइप्स का question कर लेते हैं।
देखिए नेक्स्ट टाइप का question है स्टेट ट्रू एंड False, यानी कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है कौन सा False है ये आपको बताना है। फर्स्ट question जो है ACR helps in lipid synthesis, ACR जो है वो लिपिड सिंथेसिस में हेल्प करता है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो आपका ट्रू है। सेकेंड question है आपका proteins are synthesized in lysosome, तो प्रोटीन का सिंथेसिस लाइसोसोम में नहीं होता है, राइबोसोम में होता है, इसलिए सेकेंड स्टेटमेंट आपका False हो गया। थर्ड question है protoplasm is also known as physical basis of life, यानी प्रोटोप्लाज्म को हम लोग फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ के नाम से जानते हैं, तो ये थर्ड जो आपका स्टेटमेंट है ये भी आपका ट्रू है, हम लोग जानते हैं इसे ही कहते हैं। अगला फोर्थ question है Huxley coined, coined the term cytoplasm, यानी हॉक्सली जो है उनके द्वारा दिया गया है साइटोप्लाज्म टर्म, तो ये आपका स्टेटमेंट जो है False है, साइटोप्लाज्म नहीं प्रोटोप्लाज्म जो है, सॉरी प्रोटोप्लाज्म करें, हॉक्सली के द्वारा बताया गया है कि प्रोटोप्लाज्म जो है वो फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ है। और फिफ्थ question जो है आपका है Golgi apparatus was discovered by Camillo Golgi, तो इनके द्वारा डिस्कवर्ड किया गया था इसका, इसलिए फिफ्थ स्टेटमेंट आपका क्या है वो भी ट्रू है। तो ये था आपका ट्रू एंड False टाइप का question. अब हम लोग नेक्स्ट टाइप का question जो है उसे देखते हैं। question है फिल इन द blanks, यानी जो फिल ब्लैंक्स जो दिए गए हैं यहाँ पर जो, जो है उनको आपको फिल करना है। तो देखिए फर्स्ट question है packaging and dispatching unit of the cell, यानी सेल के अंदर ऐसा कौन सा यूनिट है जिसमें मटेरियल्स का पैकेजिंग और उसके बाद उसका वहां से ट्रांसपोर्ट यानी बाहर डिस्पैच किया जाता है, तो वो होता है गोल्जी अपरेटस के द्वारा। तो फर्स्ट का आपका आंसर क्या होगा, गोल्जी अपरेटस हो जाएगा। सेकेंड question है पुरकिंजे गेव द टर्म, यानी पुरकिंजे जो है किस शब्द को दिए हैं, किस टर्म को दिए हैं, तो वो दिए थे प्रोटोप्लाज्म को। तो ये आपका हो गया प्रोटोप्लाज्म। थर्ड question है outer portion of the cytoplasm is known as, यानी साइटोप्लाज्म का जो आउटर पोर्शन है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो उसे हम लोग एक्टोप्लाज्म कहते हैं, एक्टो, एक्टोप्लाज्म कहते हैं। अगला देखिए cytosol contain, fill in the blanks and also contain, तो साइटोसोल जो है वो किस चीज को कंटेन करता है, किसे कंटेन करता है, तो ये सेल ऑर्गेनेल को, सेल ऑर्गेनेल को और इसके अलावा इंक्लूजन बॉडीज को। ये दो कंपोनेंट है जिन्हें साइटोसोल कंटेन करता है। और लास्ट question फिफ्थ है transporting channels of the cell, यानी सेल का कौन सा जो है कंपोनेंट है वो ट्रांसपोर्टिंग चैनल्स की तरह काम करता है, तो वो है आपका ईआर, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये था आपका fill in the blanks type का question. अब हम लोग नेक्स्ट टाइप का question जो है उसे देखते हैं। देखिए जो नेक्स्ट question का टाइप्स है मैच द फॉलोइंग, यानी मैच करना है आपको, यहाँ पर दिए गए हैं question. देखिए ए में आपका है एसीआर, तो एसीआर जो है वो लीवर में पाया जाता है मैक्सिमम, और वो उसका काम जो है डिटॉक्सिफिकेशन का होता है, तो ए का आपका हो जाएगा थर्ड। अब देखिए बी में आपका है सेल वाल, तो सेल वाल जो है सेल्यूलोज से मिलकर बना होता है, इसलिए बी का आपका हो जाएगा फोर्थ। सी देखिए, सी में है आर ई आर, तो आर ई आर जो है rough endoplasmic reticulum protein synthesis करता है, इसलिए सी का आपका हो जाएगा सेकंड। डी में है हॉक्सली, हॉक्सली जो है ये टर्म दिए हैं physical basis of life protoplasm के लिए, तो डी का आपका आंसर जो है फिफ्थ हो जाएगा। और ई में है कॉर्टेक्स, तो कॉर्टेक्स जो है साइटोप्लाज्म जो है उस, उसके लिए आता है, तो ई का आपका हो जाएगा फर्स्ट साइटोप्लाज्म। तो ये था आपका मैच द फॉलोइंग टाइप का question. अब देखिए जो नेक्स्ट लेवल है question का, शॉर्ट आंसर टाइप question, यानी इनको आपको थोड़ा कम शब्दों में आंसर देना है। देखिए question है व्हाट इज प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म क्या है? तो combined form of cytoplasm and nucleoplasm is known as protoplasm उसको कहते हैं। Who gave the term protoplasm, protoplasm शब्द जो है किसके द्वारा दिया गया है? तो ये पुरकिंजे के द्वारा दिया गया था। ये था आपका शॉर्ट आंसर टाइप question. अब देखिए नेक्स्ट जो है आपका लॉन्ग आंसर टाइप question है, जिसमें question है व्हाट इज ई आर, यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है। तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है मेम्ब्रेनस नेटवर्क होता है ट्यूब्यूल्स का, जो पूरे साइटोप्लाज्म में स्कैटर्ड होता है। इसके बाद है कि give its Types, यानी इसका टाइप्स तो ईआर का मेनली टू टाइप्स होता है। First one is RER and second ACR. RER rough endoplasmic reticulum और ACR smooth endoplasmic reticulum. RER किसे कहते हैं? तो endoplasmic which contains ribosome on its outer surface. अगर राइबोसोम जो है ईआर के आउटर सरफेस पर पाया गया तो उसे हम लोग आरईआर कहेंगे, और अगर एब्सेंट है राइबोसोम तो उसे हम लोग एसीआर कहेंगे। ये था आपका टाइप्स। फंक्शंस की बात करते हैं तो फंक्शंस ईआर का जो है फर्स्ट है कि ये जो है स्केलेटल फ्रेमवर्क की तरह फंक्शन करता है, यानी सपोर्ट करने का। नहीं, सेकंड जो है ये जो है ट्रांसपोर्ट चैनल के रूप में काम करता है, यानी मटेरियल्स को एक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में, ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। इसके अलावा ईआर जो है वो प्रोटीन के सिंथेसिस में फंक्शन माने रोल निभाता है, स्पेशली कौन सा, तो आरईआर। इसके अलावा एसीआर वो भी ईआर का ही टाइप्स है, तो एसीआर जो है लिपिड का सिंथेसिस करता है। और इसके अलावा ईआर जो है वो आपके डिटॉक्सिफिकेशन में भी हेल्प करते हैं, यानी जो भी आपका जो डिटॉक्सिफिकेशन बोले तो जितने भी ड्रग्स एंड केमिकल्स हमारे द्वारा कंज्यूम किए जाते हैं उनको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करने का काम है आपका ईआर का, नहीं वो भी एसीआर का। तो ये था आपका फंक्शंस ईआर का। इस प्रकार जो है आज का जितना भी question था वो कंप्लीट हुआ। तो आज के लिए यहीं तक, ठीक, थैंक्स।